एस्बीडी न्यूज में आपका स्वागत है पेशे राजसान की बड़ी खवरें राजसान में तबादलों से बैंड हटते ही करमचारियों में खुशी की लहर दोड गई है लेकिन शिक्षा विभाग के थर्ड ग्रेड शिक्षक मायूस है इनकी वज़ा है प्रदेश के करीब दो लाग थर्ड ग्रेड शिक्षकों को अभी तबादलों के लिए फिलहाल और इंतजार करना पड़ेगा शिक्षा राजे मंतरी गोविन सिंग दोटासरा ने इस सम्मध में साफ संकेत दे दिये हैं कि भले ही सबी वभागों में हट्ष्रेणी के करमचारियों के तबादली किये जाएंगे लेकिन फड़ ग्रेड शिक्षकों को अभी और इनतजार करना होगा हालांकि थर्ड ग्रेड शिक्षिकों के अलावा शिक्षा विभाग की अधिकारी, प्राचारय, व्याख्याता, वरिश्ण ध्यापक और विभाग के मंत्राली करमचारी तथा चतूर्थ शेणी करमचारियों तक के तबादली किये जा सकते हैं लेकिन थर्ड ग्रेड शिक्ष पर मना ही रहेगी राजे के समान्य प्रशासन विभाग ने 16 सितंबर को इसकी अधिकारिक आदेश जारी कर दिये हैं। पर महिलाओं के लिए अरक्षित हैं। बिजली की दरें इतनी जादा हो गई हैं कि आम आत्मी अपने खर्चों में कटोती के बाद भी बिल के लिए राजे का इंतजाम नहीं कर पा रहा है। पर महिलाओं के इस दोर में जब हर तरफ आर्तिक मंदी चाही हुई है। PCC में पांच महिने में आई करीब 10,000 शिकायतों का क्या हुआ इसका जवाब भी किसी के पास नहीं है। प्रदेश कांग्रेस के नए प्रभारी अजे माकर ने भी मंतरियों को इसके निर्देश दिये हैं। Common Admission Test 2020 के लिए आवेदन करने की अंतिम्तिती अब 23 सितंबर तक बढ़ा दी गई है। जल्द तलाश करने के निर्देश दिये हैं। सबसे अधिक जैसल मेर के रामगड में 33 मिली मीटर बारिश हुई। सिरोही के रेवदर में 21, उद्यापूर के गिर्वा में 15 तथा प्रतापगड में 15 मिली मीटर बारिश हुई। बासवडा डूंगरपूर, जालो और जैसल मेर भी पानी बरसा। वही प्रदेश में दिन और रात का तापमाल सिर बना हुआ है। कोटा जीले के खातोली और बुंदी जीले के इंदरगर थाना शेतर के बीच से जा रही चंबल नदी में नाव डूबने से हुए दरदनार हास्ते में चार यूवकों ने अपनी जान पर खेल कर 30 लोगों की जान बचाई। नाव में ही सवार और लोगों को बचाने वाले एक यूवक गोविन ने बताया कि कुछ दूर जाने के बाद ही नाव में पानी भरने लगा। हम नाव से उतर कर उसे किनारे लगाने की कोशिश करने लगे। इस दुरान नाव डूब गई। सबसे पहले रैस्क्यू चलाने पंच सरपंच के चुनाओ में प्रत्याशी 50,000 से जादा खर्च नहीं कर सकेंगे। पंच सरपंच के चुनाओ में अधिकतम 50,000 रुपे खर्च सीमा निधारित की गई है। अधिकतम सुचना खर्च की सीमा से अधिक खर्च करना आदेशों का उलंगन होगा जिस पर ही की जाएगी। अभिहत्यों द्वरा चुनाओ प्रसार के लिए वहनों, लाउड स्पिकर, प्रचार समगरी वे अन्यमदों में खर्चा किया जा सकेगा। वहनों वे लाउड स्पिकर का उप्योग के लिए संबंदित रिटर्निंग अधिकारी से लिखित अनुमती के बा प्रति कराई जाएगी। इसके लिए बुधवार से ओनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कार्यकरम के नुसार आवेदन 30 सितंबर तक भरे जाएंगे। तथा मुख्य परिक्षा में पास होने पर 30,000 वे 20,000 रुपे तथा अंतिम रूप से चैन होने पर 5,000 रुपे योजना अंतरगत दिये जाएंगे। आना नानी का श्राद भी पित्रकाया मावस्या के ठीक एक महीने बाद आएगा। मैन पावर की कमी और रीडिंग को लेकर उपवोक्ताओं की आए दिन आने वाली शिकायतों का निदान जोत्पो डिसकॉम ने खोज लिया है। अब घरों और फैक्टरियों में रीडिंग के लिए मीटर रीडर नहीं आएंगे। इसके लिए सभी सम्बदित उपवोक्ताओं के घरों के बाहर अब स्मार्ट मीटर लगेंगे। यह मीटर एनरजी एफिशेंट सर्विसिस लिमिटेड कमपनी से 12 करोड 24 लाक रुपे की लागत से मंगवाय जा रही है। इन स्मार्ट मीटर में लगी माइक्रोचिप से कंज्यूमर के बिजली मीटर की सारी रीडिंग मीटर रीडर हर महिने कम्प्यूटर सर्वर से ले लेगा। इस सर्वर में सारा डाटा रहेगा। प्रधान मंदर निरेंदर मोदी का 17 सितंबर को 17 जर्म दिवस है। इस अफसर पर भाजपा देश भर में सेवा सप्ता चला रही है। पूरे सप्ता के दुरान सेवा और समाजिक सरोकारों से जुड़े कार्य हो रहे हैं। और बड़ी खबरों के साथ।